जय हिंद, आप सभी का फिर से स्वागत है for Creative Studies के एक नए एपिसोड में। आज के इस एपिसोड में हम लोग देखने वाले हैं BPSE BPSE 142 के लिए most important question with answer, जो आने वाले एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। इससे पहले हम लोग कई क्लास देख चुके हैं जिसमें हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर हम लोग देखे हैं, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके सेशन में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान निभाएगी, तो वो जरूर से जरूर देखिएगा। इसका एक प्लेलिस्ट भी तैयार कर दिया गया BPSE 142 के नेम से। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ सबसे ऊपर में मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप आसानी तरीके से सारे के सारे क्लासेस कर सकते हैं और सारे के सारे क्लासेस करना बेहद जरूरी है, बेहद जरूरी है, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब अपलोड है। सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया जा रहा है। आपके टॉपिक्स में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स नज़र आ रहे हैं ना, उनको मैं एग्जाम्पल के मतलब एक्सप्लेन के तौर पर मैंने उसको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आज के सेशन में ही देख लीजिए, आज के सेशन में कहा जाता है कि भारत में राज्य राजनीति के अध्ययन के विभिन्न दृष्टिकोण की व्याख्या कीजिए। ये क्वेश्चंस को हम लोग वीवीआई मान सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो है आपके असाइनमेंट के एग्जाम में भी पूछा गया है, तो कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन हमें हिंट्स देती है कि एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है, है ना। तो हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। और आप इससे इसको अगर समझ जाते हैं, इससे रिलेट करके कोई भी क्वेश्चंस अगर पूछ दे तो आप आसानी तरीके से इसके क्वेश्चंस के आंसर जो है उसमें भी ऐड करके आप बेहतर आंसर राइटिंग कर सकते हो। ये होती है आंसर राइटिंग करने की जो है ना रणनीति, कैसे क्या कर सकते हो आप, है ना। तो उसको हम लोग समझेंगे। तो कहा जाता है भारत, भारत में राज्य राजनीति के अध्ययन के विभिन्न दृष्टिकोण की व्याख्या कीजिए। हम लोग किसको समझते हैं, है ना।
अब हम लोग उत्तर समझते हैं। देखिए क्या कहा जाता है, क्या पहला में हम लोग लिख सकते हैं भारत के राज्य में राजनीति के निम्नलिखित दृष्टिकोण है। हम लोग शुरुआत जो है किस तरह से आंसर राइटिंग में कर सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं कि भारत में राज्य राजनीति के दृष्टिकोण निम्नलिखित हैं, निम्नलिखित प्रकार के हैं। इस तरह से हम लोग शुरुआत कर सकते हैं, है ना। उसके बाद हम लोग पहला आप स्टार लगा के लिख दे सकते हो कि स्टार लगा देना, ठीक है। स्टार लगाने के बाद ये प्रारंभिक दृष्टिकोण यानी कि शुरुआती दृष्टिकोण कैसे, प्र-, प्राथमिक दृष्टिकोण किस तरह से है, आप इस तरह से लिख सकते हो। प्राथमिक लिख दो, या नहीं तो आप जो है ना शुरुआती या तो पारंपरिक ये दृष्टिकोण भी लिख सकते हो। पारंपरिक दृष्टिकोण ही लिखना बेहद ज़्यादा अच्छा रहेगा ये, ठीक है। पारंपरिक दृष्टिकोण आप मेंशन कर सकते हो। इस तरह से आप आंसर राइटिंग करना, जैसे मैं हर सेशन में सिखाता हूँ आपको किस तरह से आप आंसर राइटिंग कर सकते हो, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपको 20 मार्क्स में मिलेंगे, है ना। तो आपको किस तरह से मैनेज करना होगा, किस तरह से लिखना होगा, वो सब तो भी जानना जरूरी है, है ना। तो आप किस तरह से नंबर ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हो। चलिए, तो इसमें प्रारंभिक पारंपरिक दृष्टिकोण में पहला पॉइंट आ जाता है दार्शनिक दृष्टिकोण, है ना। दार्शनिक दृष्टिकोण में क्या कहता है इसको समझते हैं। ये राजनीति के अध्ययन का सबसे पुराना तरीका है। राजनीतिक अध्ययन के बारे में जो पॉलिटिक्स के इसके जानकारी इकट्ठा करने का जो एक महत्वपूर्ण जरिया, महत्वपूर्ण तरीका में से एक माना जाता है। सबसे पुराना तरीका कौन सा है?
दार्शनिक दृष्टिकोण, ठीक है, और इसे सत्ता, आध्यात्मिक या नैतिक दृष्टिकोण के रूप में भी जाना जाता है। इसे जो है हम लोग दार्शनिक दृष्टिकोण को किस रूप में हम लोग समझ सकते हैं, जैसे होता है ना सट्टा, सट्टेबाजी, उस तरह से भी हम लोग इसको देख सकते हैं। उसके बाद आध्यात्मिक रूप से, नैतिक तरीके से भी हम लोग इसको समझ सकते हैं, जान सकते हैं। ये होता है क्या, राजनीति के बारे में जो है जानने का एक बहुत ही पुराना, सबसे पहला, पहले जो इसी तरह की तरीकाएं अपने अपनाई। क्लियर। फिर आगे कहा जाता है, देखिए आगे में कहा जाएगा राज्य राज्य सरकार और मनुष्य के राजनीतिक व्यवहार का अध्ययन कुछ लक्ष्यों, नैतिकता या सत्य को प्राप्त करने की खोज से जुड़ा हुआ है। यानी कि राज्य हो या स्टेट हो या सरकार गवर्नमेंट हो, है ना, या मनुष्य हो, इसकी जितने भी राजनीतिक व्यवहार हैं, बिहेवियर्स हैं, इनका अध्ययन जो ना कुछ जिसके एम्स होते हैं, एम लक्ष्य होते हैं, नैतिकता होती है या सत्य होती है, इन तमाम चीज़ों से हम लोग उसकी खोज की प्राप्ति कर सकते हैं, है ना। या अनुशासन, अनुशासन नैतिकता की दुनिया के करीब जाता है। अत्यधिक सट्टा और अमूर्त होने के लिए दृष्टिकोण की आलोचना की जाती है। अत्यधिक जो है सट्टाबाजी होने लगा, उसके बाद अमूर्त होने की वजह से हम लोग इसकी बात दृष्टिकोण की आलोचना भी कर सकते हैं, है ना। तो पहला पॉइंट आ गया आपका दार्शनिक दृष्टिकोण। और नेक्स्ट आता है ऐतिहासिक दृष्टिकोण। ऐतिहासिक दृष्टिकोण आप लोग उस नाम से भी समझ सकते हैं कि इतिहास, इसका इतिहास क्या है, है ना। ऐतिहासिक दृष्टिकोण हम लोग इसका इतिहास का हिस्ट्री का अप्रोच क्या था उसके बारे में समझते हैं। यह दृष्टिकोण अतीत पर प्रकाश डालता है और राजनीतिक संस्थाओं की उत्पत्ति और विकास पर पता लगाता है। ठीक है, हम लोग इसकी शुरुआत किस तरह से हुई राजनीति के, के बारे में, इसके बारे में हम लोग लिख सकते हैं कि हम लोग शुरुआती तौर पर किस तरह से इसकी उत्पत्ति हुई, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, कहाँ से विकास हुआ, कैसे कैसे यह प्रोग्रेस किया, इन तमाम बिंदुओं को हम लोग मेंशन कर सकते हैं, है ना। कहा जाता है यह अतीत में व्यक्तियों की भूमिका हो गया, उनके उद्देश्य हो गया, उपलब्धियां हो गया है और सफलता और भविष्य के लिए इसके प्रभाव का अध्ययन करना चाहता है। क्या बताए आपको स्टेप बाय स्टेप। अब क्या लगता है आपको, जैसे आप में से ही बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो अब तक के, मतलब ये तो थर्ड ईयर के सब्जेक्ट हैं, है ना, तो आप लोग सेकेंड ईयर तक में कोई ना हो सकता है नहीं भी फेल हुए होंगे, बैक नहीं होंगे और सफलता नहीं प्राप्त हुई होगी, सफलता प्राप्त हो गई होगी, बहुत का कुछ का नहीं हुआ होगा। तो ये सब क्या अनुभव हुआ, ये आपका इतिहास है। आपने लगातार दो या दो साल के जो एग्जाम दिए उसमें पास किए, ये भी एक प्रकार का इतिहास है। आप उनमें से कोई होता है कि एक सब्जेक्ट में बैग बैग आ गए, फैल आ गए, वो भी एक प्रकार का इतिहास है। इसमें सफलता हो गया और सफलता भविष्य में जितनी भी चीज़ें हैं, हम लोग इतिहास को समझते हैं ना, जैसे हम लोग कहते हैं ना एक सिंपल तरीके से, इति इति मतलब बीती, हास मतलब कहानी, बीती हुई कहानी को हम लोग इतिहास कहते हैं, मतलब वो भी है। मतलब यहाँ पे राजनीति के बारे में कहा जाता है कि राजनीति का उत्पत्ति कैसे हुआ, इसका विकास कैसे हुआ, कहाँ से आया और इसकी हम लोग किस तरह से समझ सकते हैं, यही सब बातें इसमें मेंशन किया गया है। ठीक है, तो ये बातें आप लिख सकते हो आसानी तरीके से। उसके बाद कानूनी दृष्टिकोण, ये कानूनी के अप्रोच क्या होती है इसके बारे में समझते हैं। राजनीतिक अध्ययन राजनीतिक संगठन के रख रखाव के लिए राज्य द्वारा बनाई गई कानूनी संस्थाओं के अध्ययन से जुड़ा हुआ है, चूंकि राज्य कानून और व्यवस्था बनाए रखने में हुआ है, लागू हुआ है, उसके तहत लगा है। और न्यायिक संस्थाओं का अध्ययन राजनीतिक सिद्धांतकारों की चिंता बन गया है। यह दृष्टिकोण राज्य को एक ऐसे संगठन के रूप में देखता है जो मुख्य रूप से कानून के निर्वाह का परिवर्तन से संबंधित है। अब देखिए राजनीति है तो एक प्रकार का राजनीति को हम लोग कानून के तरीके से देख सकते हैं, है ना। अगर मान के चलो कुछ गलत हो रहा है, ठीक है, तो उसमें एक प्रकार का राजनीति के तौर से भी हम लोग इसको कानून के में लागू कर सकते हैं। मतलब ये आपको लागू कानून और राजनीति को एक जुटता के रूप में मिला के आप मेंशन कर सकते हो। ये जरूरी नहीं है कि आप मैंने जो लिखा है बुक्स में जो लिखा हुआ है इसी को हम लोग हूबहू छाप दे, आप इतना याद भी नहीं रख पाओगे। आप अपने माइंड से एग्जाम्पल के तौर पर लिख सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने आपको सभी मतलब एग्जाम्पल के तौर पर सही तरीके से मतलब सरल भाषा में बताया, वही देखिए क्या है, आपको कानूनी दृष्टिकोण को जो राजनीति के तौर पर आपको जोड़ के लिख देना है, ठीक है, समझ गए। तो इसी प्रकार आपका कहा जाता है नेक्स्ट में संस्थागत दृष्टिकोण। संस्थागत दृष्टिकोण में क्या कहा जाता है, इस दृष्टिकोण सं, को संरचनात्मक दृष्टिकोण के रूप में भी जाना जाता है। संस्थागत दृष्टिकोण को हम लोग किस रूप में भी समझ सकते हैं, ये संरचनात्मक दृष्टिकोण के रूप में भी हम लोग इसको जानते हैं, समझते हैं, है ना। उसका तो यह विधायिका हो गया, कार्यपालिका हो गया और न्यायपालिका जैसे राजनीतिक संगठन के औपचारिक ढांचे पर जोर देता है। हमारे कितने पालिकाएं हैं, तीन प्रकार के हैं, जैसे विधायिका हो गया, कार्यपालिका हो गया, न्यायपालिका। इन तमाम चीज़ों को जो ना राजनीतिक संगठन के तौर पर हम लोग इसको देख सकते हैं, संरचनात्मक दृष्टिकोण को, संस्थात्मक दृष्टिकोण को, ठीक है। और, और अनौपचारिक संरचनाओं का भी अध्ययन किया जाता है। इसमें अनौपचारिक हो गया, औपचारिक हो गया, इन तमाम संरचनाओं को इसके माध्यम से हम लोग समझ सकते हैं, जान सकते हैं। और कहा जाता है सरकारी प्रणालियों के तुलनात्मक अध्ययन को प्रोत्साहित किया जाता है। सरकारी प्रणाली के जितने भी तुलनात्मक अध्ययन होंगे, अब सरकारी प्रणाली है, अब इसके साथ जितने भी तुलना, तुलनात्मक होता है क्या है, तुलना, कंपेयर करना, ठीक है, तो इसके जो तुलनात्मक अध्ययन का को भी हम लोग प्रोत्साहन दे सकते हैं, इसको उत्साहित कर सकते हैं, इसको बढ़ावा दे सकते हैं, है ना। उसी प्रकार जैसे हालांकि औपचारिक और अनौपचारिक संरचनाओं पर बहुत अधिक जोर देने और उन संस्थाओं में व्यक्ति की भूमिका की अनदेखी करने के लिए इस दृष्टिकोण की आलोचना की जाती है। अगर हम लोग औपचारिक हो गया, अनौपचारिक हो गया, इन तमाम संरचनाओं को जो है ना हम लोग बहुत अधिक अगर जोर दे रहे हैं, है ना, काफ़ी ज़्यादा फोर्स इस पर डाल रहा है अनौपचारिक पर, औपचारिक तौर पर, तो हम लोग इसकी संस्थाओं में जो है जितने भी व्यक्ति की भूमिका होती है, जितने योगदान होते हैं इसमें, जो संगठित समूहों में जुड़े हुए होते हैं, उससे अनदेखी करने के लिए ये दृष्टिकोण की आलोचना भी कर सकते हैं। मान के चलो भाई, अभी क्या बताया भाई, औपचारिक तरीके से या अनौपचारिक तरीके से इसमें अगर कोई भी कार्य कर रहा है, है ना, अगर इससे जुड़ के संस्था के दृष्टिकोण से अगर किसी भी प्रकार का औपचारिक हो या अनौपचारिक प्रकार के इसमें अगर फोर्स कर रहा है, बल डाल रहा है, तो इसका हम लोग आलोचना कर सकते हैं। तो ये बात है, इसमें कौन करता है, ये हम लोग नहीं, राजनीति कर सकता है, ठीक है। तो राजनीति के बारे में ये समझाया जा रहा है। उसके आप जैसे हम लोग पहला, पहला स्टार में हम लोग क्या लिखे थे, पारंपरिक दृष्टिकोण। अब हम लोग सेकेंड स्टार ले दे के कर सकते हैं ये आ, आ, जो द्वितीय आधुनिक दृष्टिकोण, जो मॉडर्न तरीके से अभी का आधुनिक दृष्टिकोण क्या है, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। इससे पहले हम लोग पारंपरिक देखे थे, मतलब कि शुरुआत कहाँ से हुई है, दार्शनिक दृष्टिकोण याद है, पहला पॉइंट दार्शनिक हो गया था, उसके बाद ऐतिहासिक हो गया था, संरचनात्मक हो गया था, उसके बाद ये आपका लास्ट पॉइंट आपका ये संस्थागत भी हो गया था, ठीक है, ये बताया। तो ये हो गया आपको पारंपरिक दृष्टिकोण। अब हम लोग देखेंगे आधुनिक, जो अभी वर्तमान समय में जैसी संरचनाएं चल रही है, दृष्टिकोण चल रही है, उसके बारे में हम लोग राज्य की राजनीति के बारे में जानेंगे, समझेंगे, है ना। तो इसमें आप पहला कहा जाता है सामाजिक दृष्टिकोण। सामाजिक दृष्टिकोण में कहा जाता है यह उपागम समुदाय के सदस्यों के राजनीतिक व्यवहार की व्याख्या करने के लिए सामाजिक संदर्भ की समझ पर जोर देता है। यह उपाय जो उपागम जो है, सामाजिक दृष्टिकोण क्या होता है, ये हमारी समाज की सोसाइटी के बारे में समझने के लिए जानकारियां इकट्ठा करता है, जो कि हमारी राजनीति को समझने में आसानी होती है। आप मान के चलो अभी वर्तमान समय में क्या होता है, सोसाइटी, अब मान के चलो उस क्षेत्र में जो है, अब इस दल के लोगों को अगर मैं अच्छे सीट दे दूं, मैं अच्छे लोगों को पर मैं ध्यान दूं, तो मेरी पार्टी के सीट वहां जीतेंगी। एक एग्जाम्पल के तौर पर आप समझो, है ना, कैसे हम लोग सोसाइटी के बारे में समझ सकते हैं। अरे उस क्षेत्र में है ना, वहाँ पे मेरा दबदबा है। अब बहुत सारे स्टेट में अभी क्या हुआ, इलेक्शन हुआ है, तो उसमें अलग अलग प्रकार के पार्टी विजय विजय हुए हैं। तो उनको क्या होता है, पहले आइडिया लगाते हैं कि इस क्षेत्र में जो ना हमें इनको सीट देनी चाहिए, उनको सीट देनी चाहिए, इस सोसाइटी में जो ना मेरा वोट कम है, इस सीट में, इस सोसाइटी में, इस समाज में जो ना हमारी से जो ना वोट्स ज़्यादा है, इसके बारे में जानकारियाँ इकट्ठा करवाता है सामाजिक दृष्टिकोण कि आप हम लोग कैसे समझ सकते हैं, इसको भी हम लोग समझ सकते हैं, ठीक है। ये मैंने एग्जाम्पल के तौर पर समझाया, इसको भी हम लोग ले सकते हैं, है ना। तो उसके बाद कहा जाता है राज्य को मुख्य रूप से एक सामाजिक रूप में, जीव के रूप में जाना माना जाता है और राजनीति को समा, समाजशास्त्री कारकों के माध्यम से समझा जाता है। राजनीति को हम लोग सोशोलॉजी, जैसे हम लोग सोशोलॉजी की क्लास में रेगुलर किए हैं, सोशोलॉजी होता क्या है, सोसाइटी क्या होता है, इसके बारे में समझे हैं ना, तो उसी के बारे में इसमें भी समझाया गया है, यही बातें आपको बताया गया है, ठीक है। फिर आगे देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट पॉइंट आ जाएगा आपका मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण। साइकोलॉजी अप्रोच में दृष्टिकोण में क्या हो जाएगा, इसको हम लोग समझते हैं। यह दृष्टिकोण मनोवैज्ञानिक कानूनों के माध्यम से राजनीतिक और सामाजिक संस्थाओं का अध्ययन और व्याख्या करता है। ये दृष्टिकोण जो ना मनोवैज्ञानिक साइकोलॉजी, साइकोलॉजी होता क्या है, आपके मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक के बारे में समझता है, जानता है, इसके बारे में हम लोग को जानकारी देता है। ये एक संस्थान के तौर पर, सामाजिक संस्थाओं के तौर पर कार्य करता है, ठीक है। और यह मानता है कि राजनीतिक नेताओं के और मनोविज्ञान विश्लेषण से राजनीति के बारे में महत्वपूर्ण ज्ञान पता चलता है, यानी कि ये इसकी सहायता से हम लोग राजनीति के बारे में बहुत कुछ समझ सकते हैं, बहुत कुछ जान सकते हैं। ये हमारे लिए एक प्रकार का बहुत बढ़िया जरिया है, है ना। उसके बाद हालांकि यह दृष्टिकोण राजनीति के अध्ययन में सामाजिक, कानूनी और आर्थिक कारकों की उपेक्षा करता है, ठीक है, ये बातें हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपका हो जाएगा आर्थिक दृष्टिकोण। आर्थिक दृष्टिकोण में क्या आ जाता है, आर्थिक स्थिति कैसी है, इसके बारे में हम लोग किस तरह से डेवलप कर सकते हैं, हमारी आर्थिक स्थिति कैसी है, इसके बारे में हम लोग समझ सकते हैं, है ना। तो राज्य के मामलों में हो या देश के मामलों में, इसके माल के उत्पादन में हो या इसके वितरण में हो, किस तरह से हमारी की आर्थिक उत्पादन हो रही है, इसके बारे में समझाया गया है। इसमें क्या कहा जाता है, माल के उत्पादन और वितरण से संबंधित मामलों में को राज्य द्वारा नियंत्रित किया जाता है, यानी कि हमारे माल किस तरह से उत्पादन किया जा रहा है या किस तरह से वितरण किया जा रहा है, इसके बारे में हम लोग राज्य नियंत्रण कर सकता है। जैसे आर्थिक मामले भी राजनीतिक सिद्धांतकारों के लिए चिंता का विषय बन गया है। ठीक है, ये सब बातें इसमें दी गई है आर्थिक दृष्टिकोण के बारे में कि आर्थिक आर्थिक मामले पर राज्य की राजनीतिक प्रक्रिया से घनिष्ठ रूप से जुड़े हुए होते हैं। दृष्टिकोण व्यक्तियों के राजनीतिक और आर्थिक जीवन से जोड़ने और समझने की की ओर झुका हुआ है ना, ये सब बातें इसमें समझाई गई है। उसके नेक्स्ट में आ गया व्यवहार दृष्टिकोण, है ना, व्यवहार दृष्टिकोण हो गया। तो ये कहा जाता है यह दृष्टिकोण राजनीतिक व्यवहार पर केंद्रित है और राजनीतिक संदर्भ में मनुष्यों के दृष्टिकोण और वरीयता का अध्ययन करता है। ये दृष्टिकोण व्यवहार दृष्टिकोण जो है ना, अब मान के चलो व्यवहार आपके, आप मान के चलो आप आपके गांव में ही इलेक्शन हो रही है, राजनीति हो रही है, ठीक है, तो आप क्या करोगे? आप तो गांव का छोड़ो, गांव में तो गांव का राजनीति बहुत अलग है। मेरा चाचा है, मेरा चाचा विधायक है, मैं उसी को वोट दूंगा, चाहे कुछ करे या ना करे, छोड़ो क्या है ना, वो तो गांव की राजनीति बहुत खराब होती है। तो इसमें हम लोग देखो आपके समाज में जो है ना इलेक्शंस हो रही है, आप क्या करोगे? ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करोगे जो अच्छे व्यक्ति होंगे उसको वोट देंगे, है ना। जो हमारी जो मान के चलो आप नेता है, नेता शराब पी के, गांजा पी के वगैरह वगैरह कुछ भी करता, मर्डर करता, ये करता वगैरह वगैरह, उसको वोट देने की कोशिश करोगे? नहीं करोगे, है ना। तो वही बातें हैं, उसकी व्यवहार कैसी है। आप मान के चलो रोड पे मिले नेता, तो हम अगर मैं उससे बात कर रहा हूँ, वार्तालाप कर रहा हूँ, तो उनकी व्यवहार कैसी है, बिहेवियर कैसी है, ये सब चीज़ें भी हम लोग समझ सकते हैं। इससे भी राजनीति के बारे में हम लोग जान सकते हैं, है ना। तो नेताओं के माध्यम से भी हम लोग राजनीति को जानते हैं। ऐसे अभी क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे बोलते हैं I hate politics, I hate politics. क्यों बोलते हैं? ये राजनीति, राजनेता सब जो है ना उसके व्यवहार के कारण, उनके कारनामों के कारण ये जो है हम लोग कुछ लोग इसको नफरत करने लगते हैं, है ना, राजनीति पे ध्यान नहीं देते हैं ये वो, क्योंकि उन ये सब तो राजनेता के माध्यम से ही समझते हैं ना यार। आप नेता हैं, नेता अच्छे काम नहीं करेंगे तो कैसे हम लोग राजनीति के बारे में समझेंगे? ये सब बातें इसमें समझ सकते हैं ना। उसी प्रकार आपका कहा जाता है मार्क्सवादी दृष्टिकोण, आपका अंतिम पॉइंट आपका मार्क्सवादी दृष्टिकोण में क्या कहा जाता है इसको समझते हैं। देखिए ये दृष्टिकोण मूल रूप से अन्य आधुनिक दृष्टिकोणों से भिन्न है। ये भी मूल्य जो ना, जितने भी हम लोग व्यवहार दृष्टिकोण हो गया, मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण हो गया, पारंपरिक दृष्टिकोण हो गया, संरचनात्मक दृष्टिकोण हो गया, इन जितने भी दृष्टिकोणों को हम लोग देखें उनमें और ये मार्क्सवादी दृष्टिकोण में दोनों में काफ़ी डिफरेंट है। क्या डिफरेंट है? कहा जाता है यह राज्य के वर्ग अंतर्विरोध के अपरिहार्य परिणामों के रूप में देखता है। यह मानता है कि राजनीतिक और आर्थिक ताकतों के बीच नियंत्रण संपर्क है। ये जो है ना क्या मानता है मार्क्सवादी दृष्टिकोण, ये राजनीतिक और आर्थिक ताकत, पॉलिटिक्स और इसको इकोनॉमी के तौर पर जो हम लोग आर्थिक और राजनीतिक के तौर पर जो है इसके बीच निरंतर संपर्क एक कॉन्टेक्टर के रूप में देखता है और एक दूसरे को अलग करना संभव नहीं है। जहां राजनीति है वहां आर्थिक है, जहां आर्थिक है वहां राजनीति है। इन दोनों को ये मार्क्सवादी दृष्टिकोण जो है ना एक सहपाठी के रूप में, एक दोस्त के रूप में हम नजर रखती है। इसको हम लोग अलग नहीं कर सकते, इसको अलग मान नहीं कर मान सकते हैं। हालांकि यह दृष्टिकोण आर्थिक कारकों को अनुचित महत्व देता है और अन्य महत्वपूर्ण कारणों की उप-, उपेक्षा करता है। तो ये बातें इसमें कही गई है, ठीक है। तो यही हुआ आपका, अ, भारत में राज्य राजनीति के, अ, दृष्टिकोण, है ना। हम लोग कितने पॉइंट देखें, हम लोग अगर एक एक पॉइंट में जो है ना, जैसे, अ, पाँच पाँच पॉइंट दोनों पॉइंटों में बताएं, आपको तीन तीन पॉइंट भी लिखते हैं तो सफिशिएंट है, लेकिन आप कोशिश करना ज़्यादा से ज़्यादा लिखने की क्या दिक्कत है, है ना। तो ये हुई आपका भारत में राज्य के राजनीतिक सिद्धांत दृष्टिकोण क्या क्या था, कैसे कैसे समझना, बहुत आसानी तरीके से समझ चुके होंगे उम्मीद करता हूँ, ठीक है। तो आज के सेशन में बस एक सेशन एक क्वेश्चन को रहने देंगे, बहुत जल्द next unit, sorry next question with answer आने वाली है। आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिए और अगर चैनल में अगर पहली बार कोई आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर हिट करें। सेशन अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए, कमेंट के माध्यम से डाउट, कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो या किसी और सब्जेक्ट की क्लासेस चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।